Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हो कि इग्नू का दिसंबर 2023 टर्म एंड एग्जाम जो रिजल्ट है उसका लास्ट अपडेट 3 जनवरी को आया था और 3 जनवरी के बाद से अभी तक कोई भी इग्नू की तरफ से नया अपडेट नहीं आया है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी जब रिजल्ट चेक कर रहे हैं तो उनका जो रिजल्ट है वो शो हो रहा है, लेकिन पहले उनका रिजल्ट शो नहीं हो रहा था। तो इसका क्या मतलब है? तो देखिए, इग्नू में जब ये पोर्टल है तो जब आप अपना रिजल्ट जिस दिन आता है, जिस दिन अपडेट आता है उस दिन अगर आप अपना रिजल्ट चेक करते हो और उस दिन अगर आपको अपना रिजल्ट शो नहीं होता है और उसके बाद जब आप अपना रिजल्ट चेक करते हो, भले ही अपडेट ना आया हो, जब आप अपना रिजल्ट बाद में चेक करते हो 2 से 3 दिन बाद, तो आपका रिजल्ट शो होने लगता है, लेकिन अपडेट नहीं आया है कोई नया। तो इसका मतलब ये है कि पोर्टल में कोई टेक्निकल प्रॉब्लम होती है। जिस टाइम पर जिस दिन रिजल्ट आया है, मान लीजिए 3 जनवरी को रिजल्ट आया, उसके बाद से कोई अपडेट नहीं आया और फिर आपने 5 जनवरी को दोबारा से अपना रिजल्ट चेक किया, तो उस 5 जनवरी को आपका रिजल्ट शो होने लगा उस पर। तो क्या इसका मतलब ये है कि रिजल्ट का दूसरा नया अपडेट आया है? तो इसका मतलब ये नहीं है कि अपडेट आया है, क्योंकि ये मैंने आपको कई बार बताया है पहले भी, क्योंकि इग्नू में लाखों स्टूडेंट्स एक साथ जब रिजल्ट चेक करते हैं, पोर्टल पर आते हैं, तो टेक्निकल प्रॉब्लम, सर्वर का इशू, सर्वर डाउन हो जाता है, वेबसाइट क्रैश कर जाती है कभी-कभी। तो इस प्रॉब्लम की वजह से अगर आपका रिजल्ट आया भी होगा तो कभी-कभी वहाँ पर शो नहीं होता है टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से। तो फिर जब आप बाद में अपना रिजल्ट चेक करते हो, यानी कि 3 जनवरी को रिजल्ट आया, उस दिन आपने चेक किया, उस दिन नहीं आया, फिर उसके बाद से आपने 6 जनवरी को चेक किया तो उस दिन रिजल्ट आ गया, लेकिन स्टेटस 3 जनवरी का ही दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये है कि वेबसाइट में कोई टेक्निकल इशू होगा उस टाइम पर, लेकिन उसके बाद वो जब लोड कम हो गया तो फिर आपका रिजल्ट शो होने लगा। तो ये एक वेबसाइट का टेक्निकल इशू है। कई बार स्टूडेंट्स ऐसा करते हैं कि जिस दिन Result Update आता है उस दिन वो चेक करते हैं, उस दिन उनका रिजल्ट पोर्टल पर नहीं दिखाता। फिर उसके बाद फिर वो जो अपना ग्रेड कार्ड चेक करते हैं तो ग्रेड कार्ड पर उनका Result Update हो जाता है, यानी कि उनके मार्क्स डायरेक्टली ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाते हैं और यहाँ पर पोर्टल पर शो नहीं होते हैं। तो ये भी पोर्टल की ही प्रॉब्लम है, क्योंकि आपके रिजल्ट के जो मार्क्स होते हैं वो 3 से 4 दिन बाद आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाते हैं। तो जब आप अपना रिजल्ट चेक करोगे और टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से अगर वहाँ रिजल्ट नहीं आया तो फिर आपका जो मार्क्स है वो आपके ग्रेड कार्ड में 3-4 दिन बाद अपडेट हो ही जाएगा। तो जब आप अपना ग्रेड कार्ड चेक करोगे 3-4 दिन बाद तो वहाँ पर आपको आपका रिजल्ट मिलेगा।
तो ये भी एक टेक्निकल प्रॉब्लम है। इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि जब भी आप अपना रिजल्ट चेक किया करो तो साथ ही साथ अपना ग्रेड कार्ड भी चेक किया करो, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि यहाँ पर रिजल्ट शो नहीं होता है प्रॉब्लम की वजह से, लेकिन ग्रेड कार्ड में आपका जो रिजल्ट है वो शो हो जाता है। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखना। अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आप अपना ग्रेड कार्ड ज़रूर चेक कर लिया करो, क्योंकि आपके मार्क्स अगर यहाँ शो नहीं होते हैं किसी भी प्रॉब्लम की वजह से तो वो ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाएंगे। तो ये छोटी सी प्रॉब्लम है जो स्टूडेंट्स के मन में होती है कि आखिर उनका जो रिजल्ट है वो कैसे आ गया, जबकि रिजल्ट का जो अपडेट है वो तो आया ही नहीं। तो आई होप ये प्रॉब्लम आपकी और ये डाउट आपका सॉल्व हो गया होगा। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video. Thank you so much.